हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Voter List kaise download करेंगे। दोस्तों, चाहे आप किसी भी राज्य में रहते हो, आप अपने ज़िले या गांव की Voter List kaise download करेंगे वो आज की वीडियो में आपको डाउनलोड करके दिखाने वाला हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि, स्वागत है आपका अपने चैनल Rajound tech में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, इस वेबसाइट पे विजिट करना है N V S P dot in. इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, वहाँ से डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। इसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का पेज सामने आएगा। यहाँ पे देखिए डाउनलोड इलेक्टोरल पीडीएफ वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले सेलेक्ट स्टेट वाला ऑप्शन है। यहाँ पे हम जिस राज्य की चाहे Voter List download कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं देखिए आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ से अपना हरियाणा स्टेट है वो चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद यहाँ पे गो वाला ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो एक फ़ोटो है, यहाँ से मैं इसको कट कर देता हूँ। इसके बाद लेफ़्ट साइड में देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, वोटर कॉर्नर वाले ऑप्शन में चले आना है। और उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए फाइनल इलेक्टोरल 2022, यहाँ से भी हम डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है दोस्तों, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे फाइनल इलेक्टोरल 2022, 2022 की जो पीडीएफ है वो यहाँ पे जो लिंक है इस पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब हमारे पास यहाँ पे देखिए हमें यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेनी है। यहाँ पे 2022 जनवरी यानी 5 जनवरी 2022 के अकॉर्डिंग जो लिस्ट है वो यहाँ पे दी हुई है। उसके बाद हमें यहाँ से डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेनी है, जिस भी ज़िले की हमें Voter List download करनी है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए असेंबली दिया हुआ है, यानी कि जो हमारा विधानसभा क्षेत्र है वो हमें यहाँ से चूज़ कर लेना है। चलिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, यहाँ पे देखिए पोलिंग स्टेशन दिए हुए हैं, यानी कि जो बूथ है वो यहाँ पे दिए होंगे, जो भी हमारे गांव का नाम है वो हमें यहाँ से चूज़ कर लेना है। अभी वेबसाइट थोड़ी स्लो है दोस्तों, कई बार थोड़ा सा टाइम लग जाता है, अभी ओपन हो जाएगी। देखिए यहाँ पे अभी ऑप्शन खुल गया है, यहाँ पे सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए अपना जो भी गांव है वो यहाँ पे दिया हुआ है और बूथ दिए हुए हैं, यानी कि एक गांव में अलग-अलग बूथ हो सकते हैं, यानी कि कई सारे बूथ हो सकते हैं एक गांव में। तो यहाँ पे जो भी हमें बूथ नंबर निकालना है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेक्शन नंबर है, यानी कि ऊपर ब्लॉक मैंने सेवेंटी टू है, उसके बाद यहाँ पे सेक्शन में सेवेंटी टू चूज़ करेंगे यहाँ पे ब्लॉक, और उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया है कैप्चा कोड को फिल कर लेना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे गेट रोल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अगर आपको कैप्चा कोड समझ नहीं आता दोस्तों तो यहाँ से हम रिफ्रेश कैप्चा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कैप्चा को चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ से उसके बाद यहाँ पे देखिए डाउनलोड पीडीएफ, नीचे हमारे सामने जो लिस्ट है वो ऑप्शन आ गए। यहाँ से पीडीएफ वाले डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारे सामने जो Voter List का पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पे हमारा जो गांव का नाम है वो डिटेल यहाँ पे आ जाएगी, और किस ईयर की Voter List है वो भी यहाँ पे मेंशन मिल जाएगा। कब लिस्ट तैयार की है यानी कि पात्रता की तिथि दिखी हुई है यहाँ पे। यहाँ पे सारी की सारी डिटेल हम यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो जो हमारे पोलिंग बूथ है जहाँ पे हमारी वोट पड़ती है वो वोटर वाले बूथ है वो यहाँ पे डिटेल है मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए मेल फीमेल और टोटल वोट कितनी है वो भी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पोलिंग बूथ है दोस्तों, पोलिंग बूथ की पिक और मैप आ रहा है और यहाँ पे हमारी जो Voter List है वो यहाँ पे शो हो रही है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम अपनी Voter List है डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहती है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।